हाय गाइस, कैसे हो आप लोग? मैं बनाने जा रही हूँ ठाकुर जी के लिए भोग। तो आज मैं आप लोगों से ठाकुर जी के भोग की रेसिपी शेयर करूँगी। और इस वीडियो में मैं आप लोगों से सुबह का भोग भी शेयर कर रही हूँ और दोपहर का भोग भी शेयर कर रही हूँ। सुबह के लिए मैं बना रही हूँ साबूदाने की खीर और दोपहर में बनाऊँगी पूरी सब्जी। तो यहाँ पर मैंने दूध को बॉयल कर लिया है और फिर मैं इसमें डाल रही हूँ साबूदाना। सुबह के टाइम में या तो मैं कुछ मीठा बना के भोग लगाती हूँ या फिर जो भी रेडीमेड होता है, जैसे लड्डू हो गया, मिठाई हो गया, कुछ भी हो गया, मैं भोग लगाती हूँ। और आँच को मैंने कम ही रखा है और इसको बीच-बीच में चलाते रहना है ताकि ये पकड़े ना। खीर बन गया है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ चीनी और चीनी डाल के इसको मिला लूँगी और थोड़ा सा ठंडा करके फिर मैं भोग लगाऊँगी। मतलब खाना बहुत ज़्यादा गर्म हो, तुरंत मतलब बना हुआ खाना भोग नहीं लगाना चाहिए, थोड़ा सा ठंडा करके ही भोग लगाना चाहिए। ठंडा होने के बाद अब मैं भोग निकाल रही हूँ। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि मैं तीन जगह भोग निकाल रही हूँ। तो एक तो ठाकुर जी के लिए है, एक हनुमान जी के लिए है और आज शुक्रवार है तो एक जगह लक्ष्मी माता के लिए है। तो तीन जगह भोग निकालूंगी। ठाकुर जी को तो रोज़ भोग लगता ही है और अभी मैं सुंदरकांड का पाठ कर रही हूँ तो हनुमान जी को भी भोग लगाऊंगी। और आज है शुक्रवार, तो अभी मैंने पाँच दिन का मन्नत माना था वैभव लक्ष्मी व्रत का, तो एक मैं लक्ष्मी माता के लिए निकाल रही हूँ। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने भोग लगा दिया है ठाकुर जी को, लक्ष्मी माता को और हनुमान जी को। अब मैं आप लोगों से दोपहर के भोग का रेसिपी भी शेयर करूँगी। तो मैं बना रही हूँ आलू और गोभी की ड्राई सब्जी। तो यहाँ पर आलू और गोभी को मैंने कट कर लिया है, टमाटर है, धनिया पत्ता है और मिर्च है, सबको मैंने कट कर लिया है। तो चलिए सब्जी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने कढ़ाई चढ़ा दिया है, फिर मैंने इसमें डाला है रिफाइंड ऑयल और फ़ोरन में मैं डालूँगी जीरा और लाल मिर्च, थोड़ा सा कसूरी मेथी, फिर मैंने डाला है मिर्च। पहले मैं इसमें गोभी डालूँगी और गोभी को थोड़ा सा फ्राई करूँगी और गोभी जब थोड़ा सा फ्राई हो जाएगा फिर मैं इसमें आलू डालूँगी। तो यहाँ पर गोभी थोड़ा सा फ्राई हो गया है तो फिर मैंने इसमें डाला है आलू और आलू को भी थोड़ी देर फ्राई करूँगी। इसके बाद मैं इसमें डालूँगी हल्दी, थोड़ा सा धनिया पाउडर, बस हो गया और कोई भी मसाला मैं इसमें नहीं डालूँगी। और नमक मैं ऊपर से मिलाऊँगी, अभी मैंने इसमें नमक नहीं डाला है। और इसको मैंने ढक के थोड़ी देर के लिए छोड़ दिया था और ये देखिए सब्जी तैयार है।
आप चाहे तो ड्राई सब्ज़ी भी बना सकते हैं या फिर पानी भी डाल सकते हैं। तो मैंने गैस को बंद कर दिया है और गैस को बंद करने के बाद मैंने इसमें डाला है धनिया पत्ता। और धनिया पत्ता डालने के बाद मैं इसको फिर ढक के रख दूँगी। मैंने सब्ज़ी को किसी और बर्तन में निकाल दिया है और इसी बर्तन में मैं बनाऊँगी पूरी। तो चलिए अब बनाते हैं पूरी। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और सब्सक्राइब करने के बाद एक घंटी का बटन आएगा, उसको भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको मेरे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिल पाए, आप मेरे किसी भी वीडियो को मिस न कर पाएँ। तो यहाँ पर मैंने पूरी बना लिया है। तो चलिए अब भोग की तैयारी करते हैं और भोग लगाते हैं। तो ये देखिए भोग लग गया है और ठाकुर जी के भोग में तुलसी ज़रूर होना चाहिए, बिना तुलसी के भोग नहीं लगता है। और यहाँ पर जगह कम है तो मैंने उनके नाम से यहाँ पे रख दिया है, साइड में यहाँ पर रख दिया है। तो चलिए इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। मिलती हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, thank you. मेरे चैनल पर इंगेज रहिए, मुझे अपना सपोर्ट दीजिए और इस टाइप का अगर और भी वीडियो देखना है तो कमेंट में बताइए।